अस्सलाम उलेकुम आज हम बनाएंगे मिर्ची पकॉड़ा जिसके लिए हमने लिया है एक कप बेसन बारिष का मोसाम है तो मिर्ची पकॉड़ी तो बनना ही चाहिए और सब को इंतजार रहता है पकॉड़ियों का तो आज हम पकोड़ी की जंगा मिर्ची पकोड़े बना रहे हैं यहाँ पर हमने एक कप बेशन लिया है और आदा चमश मिर्च पाउडर और आदा चमश नमक आप लोग स्वाधनुसार ले सकते हैं और यहाँ पर हमने चाट मसाला लिया है इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बिल्कुल हलवाई स्टाइल जो है मिर्ची पकोड़ा बनाना आपको हम बताएंगे वरना अपने यहाँ तो जो घर पे बनाई जाती हैं तो उसका बैडर पतला हो जाता है जिसकी वज़ाँ से मिर्च खराब बनती है और यह गाड़ा बैडर होना चाहिए और थोड़ा थोड़ा पाई डालकर हम बैडर को अच्छे से तयार कर लेंगे तो हमारा बैडर जो है न तो बहुत ज़्यादा गाड़ा हो और न बहुत ज़्यादा पतला हो ठीक होना चाहिए यहां पर हमने आप देख रहे हैं कि सिर्फ हम एक चम्मच के से ही पानी डाल रहे हैं और आप वहां पर हम मिक्स कर चुके थे तो अब हम इसे विस्कर की मतलब से अच्छे से इसको फेट लेंगे बहुत ही अच्छा हम फेट लेंगे इसको और इसमें हम तोड़ा सा सोडा भी डाल देंगे अब यहाँ पर हमने गैस पर अपने कढ़ाई रखाय ya उस ने त establishment acum कढ़ों भी डाल दिया है और इसमें यह मारा ते अच्छे से जब करआ दाएं थामस को मिर्च पलेंगे अब यहाँ पर हम मिर्चों कहया हैं It is तो एक दूसरे में चिपक कर खराब हो जाएंगी तो इस वजह से हम दो-दो मिर्चे करकर डाल रहें और इसी तरीके से हम मिर्च को डाल देंगे और जब हमारी नीचे से अच्छे से मिर्च Wyatt अच्छे से शिक जा है तब हम उसको पलत लेंगे बस यहां पर यह याद रहे कि हमारा गोल यहां फो कि पतला ना हो जैसा हमारा गोल था भी दो न जादा टाइट हो और ना जादा पतला हो तो इसी तरीके से हम उसमें सारी मिर्चों को डिपोपर और अपने तेख में फ्राई कर लेंगे अच्छे से और हम इसको हलके से जब नीचे गोर्लन हो जाए जब ही पल्टें तो उससे हमारी मिर्च जो है ना फटती है और ना किसी से चिपक कर खराब होती है और इसी तरीके से सारी से मिर्शे हम दर लेंगे और इतना बड़ी हम वासम में तो मिर्च खाना तो बनता ही है इसलिए आप जो हैं मिर्ची पकोड़ा जरूर बना कर खाएं मिलते हैं अगली वीडियो में आपको ये वीडियो कैसी लगती है कमेंट में जरूर बताएं और अगली वीडियो हम किस पर बनाएं ये भी बता दिया कीजिए हमारे सब मिर्चे तलकर बड़ी आसी बनकर तयार हो चुकी है और मिर्ची पकोड़ा पर ये हमारी मिर्चे बनकर अच्छे से रेडी हो चुकी है तो बस आपको ध्यान रखना है बैटर का कि हमारा बैटर जो है ना बहुत पतला हो और ना बहुत जादा गाड़ा हो तो उससे जो बैटर हमारा हमारा परफेक्ट होना चाहिए और उसी वज़ा से हमारी मिर्चे बहुत अच्छे से बनकर रेडी हो गई है और इसी तरीके से आप भी बनाएं और बैटर पर ध्यान जरूर दें तो आप भी मेंसे बहुत अच्छे से बनकर रेडी हो जाएंगी और मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए अल्डा हाफीज